हेलो दोस्तों, मैं हूँ Lisa and welcome to my show Kismat cards और मैं लेकर आ गई हूँ आपका इस हफ्ते का राशिफल जो कि है October फर्स्ट से लेके October सेवेंथ तक, और ये है हमारी वृश्चिक राशि के लिए। तो हम देखने वाले हैं वृश्चिक राशि का ये हफ्ता कैसा जाएगा। हम टैप करेंगे आपकी करियर की एनर्जी पे और आपकी रिलेशनशिप्स की एनर्जी पे। सो आइए देखते हैं कि वृश्चिक राशि का ये हफ्ता कैसा जाने वाला है। सो let's see वृश्चिक राशि first to seventh October career. अगर मैं बात करूं आपकी पर्सनल लाइफ की, तो पर्सनल लाइफ में तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आपकी लाइफ में कोई एक नया पर्सन आया है। हो सकता है ये पास से हो, बट हो सकता है कि इनके, इनके साथ बहुत ज़्यादा गैप रहा हो बात करने का, और मुझे ऐसा लग रहा है कि वापस से कुछ कम्युनिकेशन तो डेफिनेटली हो रही है आपकी किसी ना किसी के साथ। एंड, uh, इनको आप एक रोमांटिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी देख रहे हैं। हो सकता है कि आपको ये आपके वर्क से मिले, आपके वर्क, uh, प्लेस से मिल सकता है ये इंसान। हो सकता है जब आप अपने करियर में कुछ कर रहे हो उस टाइम पे ये इंसान आपको मिला हो। Let's see universe आपको क्या बताना चाह रहे हैं आपकी लव लाइफ को लेके from first to seventh October. Wow, तो बहुत लोगों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोगों का, अगर आप लोग सिंगल हैं तो वो जो सिंगल वाला फेज़ है वो ख़त्म होने वाला है। मुझे सिंगल वाला फेज़ है वो मुझे ख़त्म होता हुआ दिख रहा है आने वाले कुछ टाइम में। तो अब आप जो आपकी ये जो एनर्जी है ट्यून इन वाली, जो टर्न इन वाली जो आपकी एनर्जी है कि आपका ध्यान अभी तक अपने अंदर था, अब आपका ध्यान जो है वो मुझे लगता है कि और चीज़ों पे भी होगा। Because अभी तक I do feel कि आपका जो ध्यान था वो आपके या तो करियर पे था, अपनी फिटनेस पे था, अपने ऊपर था। लेकिन अब मुझे ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं यूनिवर्स भी आपको पुश कर रहे हैं कि आप अपने उस जोन से निकलें, ठीक है, आप अपने उस शिव वाले, अपने उस ध्यान वाले मोड से निकलें, उस जोन से निकलें और अपना ध्यान जो है वो अपनी रोमांटिक रिलेशनशिप में भी लेके आएँ, चाहे वो आपकी फैमिली को लेके हो, आपकी वाइफ को लेके, अगर आप सिंगल भी हैं, आपके कोई पार्टनर हैं, लेकिन आपकी जो एनर्जी रहने वाली है इस हफ्ते वो डेफिनेटली रहने वाली है लवर्स की, क्योंकि कार्ड ही लवर्स का आया है। एंड यहाँ पे मुझे बहुत सारी कम्युनिकेशन होती हुई दिख रही है। हो सकता है आप प्लान करके किसी के साथ मिलो भी, मुझे मीटिंग भी दिख रही है। ये मुझे नहीं पता कि वो चीज़ होगी या नहीं होगी, अगर आपके दिमाग में कोई डाउट है तो, लेकिन मुझे इतना डेफिनेटली पता है that communication is on its way. और मुझे ऐसा भी लग रहा है कि आपकी लाइफ में जो भी होगा ना, आप उनको परखोगे बहुत। ओके, तो वो एक परखने वाली एनर्जी भी दिख रही है कि क्या मैं इस इंसान पे ट्रस्ट कर सकता हूँ, क्या ये लड़का मेरे लिए सही है, क्या ये लड़की मेरे लिए सही है, क्या मुझे इस कप को लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो आपका दिमाग जो है ना वो बहुत घूमने वाला है पहला तो, कि ट्रस्ट इश्यूज़ को लेके कि क्या ये इंसान सही है या नहीं। लेकिन धीरे धीरे मुझे लगता है कि आप इस चीज़ पे ट्रस्ट करोगे आप इस कंक्लूजन पे आओगे कि अभी बात करके देखते हो और मुझे यहाँ पे बहुत बातें करते हुए दिख रहे हो, आप बहुत ज़्यादा किसी से बात कर रहे हो। एंड कहीं ना कहीं लेट मी टेल यू कि ये यूनिवर्स ने इस इंसान को आपकी लाइफ में भेजा है, तो इस चीज़ को इग्नोर नहीं करना है। एंड अगर मैं बात करूँ आपकी करियर को लेके, लेट्स सी आपकी करियर की क्या एनर्जीज हैं। वाओ, हमारे पास जो कार्ड आया है वो आया है ट्रांसफॉर्मेशन का। तो पहली चीज़ मुझे ऐसा लगता है कि आप अपने करियर में ऑलरेडी काफ़ी कुछ अच्छा कर रहे हो। आप बहुत समझदारी के साथ, एक अच्छी मैच्योरिटी के साथ, इंटेलेक्ट के साथ, अपना अच्छे से दिमाग यूज़ करते हुए चल रहे हो। एंड इनफैक्ट मुझे लगता है कि आपकी जो आ, जो आपकी स्पीड है आपके करियर में वो बहुत ज़्यादा है और जितना ज़्यादा जल्दी जल्दी आप किए जा रहे हो उतना ज़्यादा जल्दी आपको रिकग्निशन भी मिल रहा है। तो आई थिंक करियर को लेके तो फुल फुल आपके हर चीज़ में कार्ड्स बहुत अच्छे हैं। इवन दो इवन दो मुझे ये भी लग रहा है कि आपको जो मिल भी रहा है हो सकता है आप उसमें सेटिस्फाइड नहीं हो, ठीक है, आपको चाहिए कि मुझे और मिले, मुझे और मिले, वो वाली एनर्जी मुझे दिख रही है, लेकिन उसके अंदर भी अब मुझे ट्रांसफॉर्मेशन आता हुआ दिख रहा है। कुछ ऐसी चीज़ें हैं, कुछ ऐसी जगहें हो सकती हैं इस हफ्ते में जहाँ पे आपको लगे कि साम दाम दंड भेद वो चीज़ यूज़ करना आपको पड़ सकता है। अपने टूल्स को बहुत ज़्यादा शार्पली यूज़ करना है। ओके, इवन दो मुझे लग रहा है कि आपकी जो एनर्जी है वो बहुत पीस वाली एनर्जी है कि हाँ ठीक है, जो शांति से हो जाए अच्छा है, लेकिन बहुत चीज़ें ऐसी होती हैं जो शांति से नहीं होती हैं, तो वहाँ पे अपनी आवाज़ आपको उठानी है। अदरवाइज़ क्या होगा, जो आपने पास्ट में एक्सपीरियंस किया है वही आप वापस से एक्सपीरियंस करोगे। तो अगर आपको साइकिल को एंड करना है, उस पैटर्न को ख़त्म करना है, तो उसके लिए आपको अपना स्टैंड लेना पड़ेगा। एंड uh, कुछ लोग के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर आप किसी पब्लिक uh, कोई पब्लिक फिगर हैं या अगर आप पब्लिक फेस में हैं तो वहाँ पे मुझे एक बहुत अच्छा रिकग्निशन होते हुए दिख रहा है। यूट्यूबर्स के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है ये वीक, इन्फ्लुएंसर्स के लिए ये वीक बहुत ज़्यादा अच्छा रहने वाला है। एंड आई डू सी कि आपको लोग बहुत ज़्यादा अपलॉड करेंगे आपके काम के लिए। सो, ये थी हमारी वृश्चिक राशि वालों के लिए आपका ये हफ्ता फर्स्ट अक्टूबर से लेके सेवेंथ अक्टूबर तक। एंड आई होप आपको कहीं ना कहीं हेल्प मिली हो। कोई भी आपको डाउट हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए एंड मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट रीडिंग में। Thank you so much, bye bye, take care.
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल Jeevanjali को सब्सक्राइब करें।